हलो दोस्तो नमस्कार प्रॉफिट गुरू चैनल में एक बाद नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्रडेक्टिप्शन रिकिम्डेशन के साथ दोस्तो आप लोगों का स्वागत करता हूं तो दोस्तो डेली बिस्स की तरह दो बैतरिंग स्टॉक लेकर आउं तो आउं जो यह स्टॉक आप लोगों के लिए एक नॉलेजेवल और एक एजुकेशन परपस से है दोस्तो ठीके तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगा अगर आप लोगों ने हमारे प्रॉफिट गूरू चैनल को करिए तो चलिए सबसे पहले दोस्तो आज का मार्केट अपडेट देता हूं तो आज दोस्तो थोड़ी सी गिरावट के साथ मार्केट 15,740 पे क्लोज हुआ है तो उसमें से आप देख सकते हो 27 स्टॉक यह से थे जो पोजुटीव थे 22 स्टॉक नेग्योटी देखने मिले और एक स्टॉक में कुछ भी मुमेंट नहीं हुआ तो टॉप गिनर की लिस्टी चेक कर सकते हो और टॉप लूजर की लिस्टी भी यहां पर हमें देख के चल सकते हो ठीक है तो इन्हीं में से दो बहतरिंग स्टॉक है जो आप लोगों को कलकी डेट में जोड़दार परफ 377 रुपे हाई लगाता है 3849 रुपे 40 परसे का और लो लगाता है दोस्तो 377 स्टॉक में आज ओल टाइम का हाई और 52 का हाई लगते हो देखने को मिला स्टॉक में देर उसे के साथ साथ वॉल्यूम की कंडिचन की अगर मैं बात करता हूं तो दोस्तो 9,88,000 कॉंटिटी का देखने को मिल रहा है बाकी 52 का हाई और 52 का लो देखके चल सकते हो क्योंकि दोस्तो यह एक मीडिकेप आई टी कंपणी तो बहेंकर खतनाग मुमेंट दिखा रही बाकी आप देख सकते हो 31 परसेंट तक का है आप डिलिवरी देखने को मिल रहा है कॉंटिटी अगर आप द तारीक का में चार्ट आप लोगों को अपडेट कर रहा हूं एकदम लोर पॉइंट से जैसे गेप आप ओपनिंग होता है स्टॉक में ठीक है गेप ओपनिंग के बाद एक चोड़ असब प्रॉफिट बुकिंग आता है वो दोस्तो लगबख रहता 3640 रुपे के आज-पास करते हैं जैसा आज मुमेंट हुआ ठीक है तो स्टॉक में मुमेंट हुआ लगबख 50-60 पॉइंट का लेकिन वो प्रॉफिट बुकिंग में भी पूरा आ जाता है मतलब स्टॉक में एक चोटा सा पेटर्न वनता है वो यहां पर कुछ समझने के लिए नहीं रहता है आप द करवा देता है अब देखिए यह एक यू पेटर्न बना ठीक है यू पेटर्न बनने के बाद दोस्तों क्या हुआ फिर तोड़ा सा यहां पर सपोर्ट लिया फिर एक बार यू पेटर्न बना है लेकिन यू पेटर्न में दोस्तों चीज का भी हमें ध्यान डगना पड़ता ह कौन सी चीजु का जैसे यहाँ पर देखिए यहाँ पर सपोर्ट लिया कंसोलिडेट कर रहा है स्टॉक मतलब दोस्तो यहाँ पर एक रेजिस्टन बना रहा है यह रेजिस्टन अगर ब्रेक होगा तो ही स्टॉक उपर जाएगा otherwise मान लिजे अगर यह बड़ा सा केंडल यहाँ पर बना है तो मान लिजे अगर यहाँ पर वो सपोर्ट ले रहा है यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है तो ही स्टॉक यहाँ पर नीचे आएगा otherwise इसको अगर नीचे break नहीं कर पाया इसको ही एक चोटाजा support बना के stock उपर भाग गया तो ही stock उपर भाग पाएगा तो यह मतलब multiple confirmation के लिए यह वाली चीज हमें ज़्यादा अच्छी confirmation करना चाहिए तो आप देख सकतो यूपेटन मनाने के बाद यहाँ पर consolidate के stock तोड़ा नीचे आए देन यूपेटन मनाने के बाद एक बाद फिर से stock उपर चले जाता है उपर चले जाने के बाद दोस्तो इस stock में एक चोट अज़ा में profit booking देखने को मिलता है देन आठ तारीक आज की अगर में बात करता हूँ तो आज के दिन stock में देखिए continuously क्या हमें buying देखने को मिली यहाँ पर आप देख सकते हो ठीक है यहाँ पर बाइंग देखने को मिली एकदम lower point से जो लगबख 3600 रुपे के आसपास का था यहाँ पर आप देख सकते हो ठीक है यहाँ पर high लगबख 3840 मतलबु इस stock में वहकर खतर नाक हमें moment देखने को मिला थ हूई पर देख सकते हो जिस प्रकारसा हमें चार्ट देखने को मिल रहा है ठीक है है चार्ट में सेम यही pattern देखने को मिलरा जैसे आप देखिए यहाँ पर थोड़ा volatile देखने को मिला यहाँ पर थोड़ा सा consolidate किया देर उसके बाद यहाँ पर ज्यादा consolidate किया क्योंकि देखिए buying तो हुआ फिर profit booking यहाँ पर छोटे-चोटे गंडल यहाँ पर बहुत छोटे-चोटे गंडल फिर यहाँ पर एक buying के साथ close हुआ stock तो हम इसी buying के साथ stock को calculate में buy करेंगे तो चली आप लोगों को level बता देता हूँ तो दोस्तो आसा करता हूँ कोफोर के चार्ट पे आप लोगों को कुछ ना कुछ चीज़े सीखने को जरूर मिली होगी तो दोस्तो इस चीज़ को आप अपने टेकनिकल व्यू पे भी apply कर सकते हूँ ठीक है तो चली दोस्तो मैं आप लोगों को update करतेता हूँ levels के अगर मैं बात करता हूँ गर calculate में आप इस stock को buy करने वाले हो तो लगबग दोस्तो 3845 रुपे से ही buy करेगा target के अगर मैं बात करता हूँ दोस्तो तो आप easily तरीके से 3865 मतलब 20 point का target लेके जाईएगा बाकी नीचे जो description में telegram का link दे है वहाँ पर दोस्तो आप लोगों को nifty bank nifty stock option के level हम daily basis फे free of cost प्रोवाइड करते हैं तो जाईए और हमारा telegram group जरूर जोइन करिए दोस्तो ठीक है और आप लोगों को SL के अगर मैं बात करता हूँ तो आप SL रगए दोस्तो 3835 रुपे गा जो आप लोगों के लिए 10 point का SL का का काम करेगा और 20 point का target का का काम करेगा दोस्तो 3865 रुपे का level तो दोस्तो आप लोगों के लिए second stock है आटो सेक्टर से जिसका नाम है hero motor कौप लिमिटेड hero motor के अगर मैं बात करता हूँ यह stock में दोस्तो आज की date में चोटा सा performance हुआ करीवन 3057 रुपे 90 पैसे पे close हुआ previous close अगर आप देखेंगे 3052 रुपे 25 पैसे stock open होता है 3058 रुपे पे high लगाता है 3078 रुपे का और low लगाता है 304 रुपे 35 पैसे का मतलब stock में अगर देखेंगे ना तो हमें देखने को मिल रहा दोस्तो 38 से 49 पॉइंट का moment वॉल्यूम के अगर मैं बात करता हूँ तो मात्र 55,000 का वॉल्यूम देखने को मिल रहा है देन उसके बाद 52 बिक का है 52 बिक का लो भी आप यह पर देख सकते हो ठीक है उसी के साथ साथ आप stock का आज का delivery pattern देख सकते हो लगबग 42.63% का मतलब बहुत अच्छा quantity अगर आप देखेंगे तो 2,36,000 quantity देखने को मिल रही है मतलब दोस्तो आइसर मोटर का जो performance मार्केट में वो आज काफी अच्छा देखने को मिल रहा है तो चलिए अपन इसके technical view पे चलते हैं क्या moment है मिलेगा कल के लिए यह देख लेते हैं तो दोस्तो यहां पर आप देख सकते हो hero motor cope का chart pattern ने आप लोगों के सामने open किया है साथ तारीका update करा हूँ जैसे gap of opening लेने के बाद इस stock ने एक बड़ा सा resistance मना था जो लगबग दोस्तो इसी level का था और वही से stock में गिरावट चालो हुई थी ठीक है इसी level से आप देख सकते हो यहां पर आपको देखने को मिलेगा 3070 रुपे के उपर का level है देर इस stock में फिर एक नीचे का support बना था यहां पर आप देख सकते हैं लगबग दोस्तो वह 3040 रुपे के आसपस का था सेम वही price पे यहां पर भी आकर stock खड़ा हुआ मतलब stock में इतनी जगा में अगर देखे ना तो 20 से 25 point का ही moment हमें देखने को मिला है मतलब यहां पर भी एक चोटा सा you pattern बना था लेकिन दोस्तो वह you pattern जब तक नहीं confirm होगा जब तक इस level को break नहीं करेगा तो देखिए यहां पर break नहीं किया और stock में गिरावाट आई लेकिन stock में यहां का support level था उसको हलका सा break किया लेकिन उसको भी पूरी तरीकी से break नहीं किया देखिए के साथ साथ आप देखेंगे तो stock में अगर देखा जायना तो ज़्यादा तर consolidated ही बना रहा मतलब कुछ भी moment नहीं आप अगर इस stock में intraday में trading करोगे तो अराम से 7, 8, 10 point लेना चाहोगे लेकिन वो आप लोगों को मिल लेगा नहीं क्योंकि दोस्तो momentum ही इसी प्रकार का ओरा है अब आप देखिए एक lower point लगाने के बाद stock में जो 3000 का 40 रुपे का level चूटा है यहां पर आप देखेंगे तो 3000, 50 रुपे 34 रुपे बहुत कम चांसे के stock में position मना ले लेकिन आज का अगर मैं बात करता हूँ तो आज यसे ही अगर stock open होता है सबसे पहले क्या लगाता है एक low लगाता है low लगाता है दोस्तों लगबग 3000 का फिर high लगाता है दोस्तों लगबग 3070 यही stock का high और low बन जाता है देन उसके बाद stock में देखिए यहां पर किसा moment आपको कुछ समझ में आ रहा है कि यहां पर trading किस प्रकार से लिए जाए बिल्कुल भी ने दोस्तों आपको समझ में नहीं आ रहा है ना तो दोस्तों में को भी नहीं आएगा क्यों हो नहीं आएगा क्योंकि यहां पर कुछ pattern ही नहीं कि उसके बियाप पे हम स्टॉक पे चड़ जाए ठीकेए यहां पर यह. आप यह सपोर्ट बन गया है ठीक़्े दिन यही रेजिस्टेंट बन गय यही सपोर्ट बन गया अब यहां पर यह चोटा सा kindle के साथ close हुआ मतलब यह candle दोस्तो एक green pattern में मतलब यहां से एक अच्छे कासे level पर close हुआ यहां पर आगर आप देखेंगे न तो यहां पर अच्छे कासे level पर close हुआ तो दोस्तो कलक्रीट में इस candles को तो जरूर break करना चाहिए यहां से जो नए candle बने तो हम hero motorcop को भी buy करेंगे क्योंकि जिस प्राका से pattern अलगी हमने देखा अलगी हमने यहां पर analysis किया जब जाकि हमें पता चला कि इस stock में इस प्राकार का moment देखने को मिला तो चलिए target in stock loss update करता हूँ दोस्तो आसा करता हूँ जरूर कुछ ना कुछ चीज आप लोगों को इस वीडियो में सिखने को मिली होगी तो जरूर दोस्तो इस वीडियो को like जरूर करेगा क्योंकि दोस्तो आप लोगों के लिए यहां पर काफी अच्छे update daily basis पे लाते रहते और intraday की tips भी और दोस्तो आप लोगों को इसका level बता देता हूँ अगर कल की date में जब आप इसमें trading करोगे तो आप यहां इसको buy करोगे च्छे आजार और तीनाजार 62 रुपे के level से ठीके target के अगर मैं बात करता हूँ तीनाजार 22 रुपे का target लेके चलेगा बाकी नीचे जो description में टेलिगराम का link दिया दोस्तो उसको भी join करी लीजेगा और नीचे description में टेलिगराम के link के सास्ता दोस्तो एप stock angel broking और ls blue का डेमेट account का link भी मिलेगा वहाँ पर जाईए फिरी में डेमेट account उपन करिये और हमाँ साथ nifty bank nifty stock option में premium टेलिगराम में add हो के दोस्तो एक दिन में 3-4 call पे trading करिये दोस्तो ठीके और भरपूर वहाँ पर profit कमाईए और आप लोगों को SL के अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तो करीब करके देने वाले ठीके और किसी बिस्टॉक से लिए चीजे पूछना है नीचे comment box में जरूर comment करिये का दोस्तो ठीके तो चलिए अब हम इस वीडियो को close करते हैं वीडियो को close के दिसमें यही बोलूँगा वीडियो पसंद आए तो प्लीस लाइक करिए चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करिए क्योंकि हम डेली पैसस पर आप लोगों के लिए इंटरेडे की टिप्स और मार्केट अपडेट लाते रहते हैं ठैंकि दोस्तो